मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ। क्वेश्चन में क्या है, हमने वाटर को लिया, वाटर था 25 डिग्री सेल्सियस पे, और इसको हमने क्या किया, वाटर को भेजा 50 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करके। यहाँ Entropy चेंज हुआ डेल्टा एस वन, ठीक। फिर क्या किया, किसी ने वाटर को लिया और वाटर को 50 डिग्री सेल्सियस से आगे बढ़ाया, 75 डिग्री सेल्सियस तक ले गया, उसका Entropy चेंज आया डेल्टा एस टू। अब मेरा आपसे क्वेश्चन ये है, मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ। ऑप्शन ए कि डेल्टा एस वन क्या डेल्टा एस टू के बराबर होगा, ऑप्शन बी क्या डेल्टा एस वन बड़ा होगा डेल्टा एस टू से, ठीक है, ऑप्शन सी क्या डेल्टा एस वन छोटा होगा डेल्टा एस टू से, ठीक है, ऑप्शन डी कि सर आप ही बता दो, है ना, या नन ऑफ दीज, है ना, इनमें से कौन सा होगा? क्या लगता है आपको, कौन सा डिस्कस, कौन सा लेना चाहिए अपने को, है ना, इस तरीके से।
सी सी सी
हाँ, सी लेना चाहिए। डेल्टा एस वन
बेस्ट
छोटा होगा डेल्टा एस टू से, ऐसा क्यों? सी क्यों?
ज़्यादा टेम्परेचर पे ज़्यादा Entropy होगी।
ज़्यादा टेम्परेचर पे ज़्यादा Entropy होगी, क्यों?
ज़्यादा Entropy होगी। रैंडमनेस बढ़ जाएगी, काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ जाएगी।
काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ जाएगा तो, तो रैंडमनेस बढ़ जाएगा, यस और नो? बट आप इस फॉर्मूले को नहीं देखोगे, लेकिन हाँ, हमको जो समझ में आता है वो फाइनल है ना, हमें जो समझ में आता है वही फाइनल है सर, है ना, हम इसको नहीं देखेंगे। क्या साक्षी बेटा बताओ क्या लगता है, इन्होंने सही बोला? हम्म, अब तो सर इन्होंने बोल दिया, मेरा दिमाग उसी तरफ चला गया, गलत है आंसर। अब बताओ,
फॉर्मूले के बारे में आ जाएगा।
हमें इस फॉर्मूले का डिस्कशन करना है, इस फॉर्मूले के हिसाब से देखो आएगा समझ में। इक्वल कर ले, हाँ मतलब इक्वल के फेवर में नहीं हो, delta S one equal delta S two favour में कोई भी नहीं। हाँ तो पहली तो जंग आगे जीत गए, पहली बात तो समझ में आ गई, बराबर नहीं है, चलो इतना तो ठीक है। तो अब कौन सा डी तो नहीं है? <laughs> हाँ, सुनो आप इसको, आप यहाँ पे हीट किसको दे रहे हो?
किसको दे रहे हो, किसको दे रहे हो हीट? पानी को दे रहे हो। पानी को 25 से कहाँ ले जा रहे हो? 50। कितने कितना डिफरेंस क्रिएट हो रहा है? 25 डिग्री सेल्सियस। यहाँ भी कितना हो रहा है? यहाँ भी डेल्टा टी 25 है, ठीक। जब आप पानी को 25 से 26 करोगे, 1 डिग्री सेल्सियस केवल टेम्परेचर राइज करोगे तो कितनी हीट दोगे? किसी सब्सटेंस का जो 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर राइज होता है वो क्या होती है? कितनी होती है पानी की? 1 कैलोरी। तो 1 कैलोरी हीट लगेगी और 1 डिग्री सेल्सियस पानी का टेम्परेचर राइज, राइज हो जाएगा। जब मैं 50 से 51 करूंगा तो, 50 से 51 करूंगा तो तब भी कितने लगेगी? तब भी 1 कैलोरी ही लगेगी। तो क्यू तो दोनों का सेम आएगा, लेकिन नीचे कितना डिवाइड होगा पहले वाले में? 25 नहीं, 25 प्लस 273, 298, कैपिटल टी है, केल्विन में टेम्परेचर है, है ना। केमिस्ट्री में जो जितने भी टेम्परेचर है सब जगह कैपिटल टी है, है ना। तो, अ, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वही 1 कैलोरी ऊपर आएगा, नीचे 298 आएगा, और यहाँ क्या आएगा, ऊपर 1 कैलोरी आएगा, नीचे कितना आएगा, 50 प्लस 273। तो डिनोमीटर, और आपको हर 1 डिग्री सेल्सियस में यहाँ डिनोमीटर कैसा आएगा, ये नीचे वाली वैल्यू कैसी आएगी, बड़ी आती जाएगी, और ऊपर वाली वैल्यू हमेशा दोनों केस में सेम रहेगी। जोड़ते जाओ D S one, D S one, D S one, D S two, हर एक डिग्री सेल्सियस के लिए। कहाँ ज़्यादा बैठेगी, कहाँ ज़्यादा बैठेगी, पहले वाले में ज़्यादा बैठेगी, पहले वाले में ज़्यादा बैठेगी। D Q upon T, D Q entropy नहीं है, D Q upon T entropy है, ध्यान रखना, D Q upon T entropy है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, हाँ आंसर आएगा delta S one delta S two है, ठीक।
हमारे लॉजिक का क्या?
हमारे लॉजिक का क्या <laughs> क्या था आपका लॉजिक, रैंडमनेस कैसे बढ़ गई थी, आपका लॉजिक क्या था भाई बताओ।
रैंडम
हम्म,
कम टेम्परेचर पे कम इवेपोरेशन, ज्यादा पे ज्यादा इवेपोरेशन।
इवापोरेशन नहीं हो रहा था ना अभी, फेज ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ है। कहाँ तक पहुंचे हो अभी? हाँ अभी सेम फेज में, इसलिए 100 से पहले रखा हुआ है उसको, उसको 100 से पहले रखा हुआ है, ठीक है। और कुछ लोगों को एक गलतफहमी और भी है, वो लोग Entropy को टेम्परेचर से रिलेट कर, टेम्परेचर बढ़ रहा है Entropy, ऐसे कुछ कोशिश करते हैं रिलेट करने की, वो गलत की है आपने, रैंडमनेस बढ़ गई है। एक्चुअली थोड़ा सा जो आपको छोटे-छोटे डाउट आएंगे ना दिमाग में, वो रीज़न है कि ये जो मैं लेके चल रहा हूँ ये क्लासिकल थर्मोडायनेमिक्स लेके चल रहा हूँ Entropy का। Entropy का एक क्लासिकल व्यू है, एक व्यू और होता है स्टैटिस्टिकल।
सांख्यिकी वाला, है ना, परमुटेशन कॉम्बिनेशन से रिलेटेड होता है। मैं आखिरी में वो बताऊंगा तो छोटे-छोटे स्मॉल डाउट्स हैं ना आपके, वो क्लियर हो जाएंगे, वरना लेकिन कहीं ना कहीं रहेंगे ज़रूर, अभी रहेंगे, लेकिन मुझे करने दीजिए, मेरे को समझ में भाई ये डाउट जैसे मुझे पता है वो आने लगते हैं डाउट, आपके दिमाग में जो डाउट आया अभी रिजॉल्व नहीं होगा कि टेम्परेचर बढ़ाने से यहाँ टेम्परेचर तो बढ़ गया, लेकिन इसके, इसके बावजूद क्या हुआ, Entropy चेंज नहीं, कैसा आ रहा है, कम आ रहा है, है ना। क्योंकि या तो आप ऐसे समझ लो कि केवल टेम्परेचर रिस्पॉन्सिबल नहीं है, है ना, D Q upon T entropy है, टी, टी से डिसाइड अकेला नहीं होता है, है ना, ये D Q upon T function है, उससे डिसाइड होगा। तो आप केवल ये नहीं बोल सकते कि सर टेम्परेचर जब मैंने बढ़ाया होगा तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई होगी, तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई होगी तो रैंडमनेस बढ़ गई होगी, ऐसा नहीं है, बल्कि इसका उल्टा है, बल्कि इसका उल्टा है। होता क्या है कि जो स्मॉल टेम्परेचर रीजन है जहाँ पे, ठीक है, वहां पे Entropy ज़्यादा तेजी से बढ़ती है, और फिर जब Entropy बढ़ जाती है तो बढ़े को और बढ़ाना मुश्किल है Entropy के केस में, Entropy के केस में बढ़े को और बढ़ाना मुश्किल है। जैसे मान लो किसी का रूम है, वो बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज है, बिल्कुल अच्छे से विचार रखता है, सब कुछ करता है, अब उसके रूम में कोई जाए और, और किताबें वताबें उसकी फैला दे तो दिखाई देगा कि उसका तो Entropy दिखेगा नहीं दिखेगा, रैंडमनेस दिखाई देगी। और जो पहले से फैला के रखा हुआ है पूरा रूम, तो दो चार किताबें यहाँ वहाँ फेंक भी दोगे तो क्या होगा, उसे पता नहीं चलेगा। तो बढ़ी हुई Entropy को और बढ़ाना मुश्किल है। तो 50 तक तो बढ़ गई, 50 के बाद फिर 75 तक गए ना, 25 डिग्री सेल्सियस ही टेम्परेचर बढ़ाया, लेकिन उतनी नहीं बढ़ी जितनी बढ़नी चाहिए थी, इसलिए डेल्टा एस वन क्या होगा, डेल्टा एस टू से ज़्यादा होगा। तो केवल आप टेम्परेचर से रिलेट मत करिए, आप उसको डी क्यू अपॉन टी से रिलेट करिए, और थोड़े बहुत जो स्मॉल डाउट्स हैं वो वहाँ पर भी मैं क्लियर कर दूंगा, है ना। जो क्योंकि स्टैटिस्टिकल Thermodynamics है, वो जो आपने बोला था ना काइनेटिक एनर्जी वाला क्राइटेरिया, वो उसको नहीं मानते हैं, ये सब स्पीड स्पीड सब छोड़ देते हैं, सब के सब की बात ही नहीं करते हैं, वो सीधे करते हैं अरेंजमेंट की बात करते हैं, है ना, सीधे मैथमेटिक्स लगाते हैं, सीधे पीएनसी लगाते हैं, पीएनसी पे काम करते हैं। तो पीएनसी लगा के वो जब साइंस आती है वो वास्तव में Entropy को बहुत अच्छे से समझ, समझाते हैं। तो वो थोड़ा सा मैं पढ़ाऊंगा आपको, है ना, स्टैटिस्टिकल Thermodynamics भी पढ़ाऊंगा, तो वहाँ पे छोटे मोटे जो डाउट अभी हैं माइंड में वो भी क्लियर हो जाएंगे, है ना, ठीक है। तो अभी तो आप ये मानिए कि केवल टी से नहीं, डी क्यू अपॉन टी से चलेंगे। हटा दो इसको, ठीक है। तो ये, ये फॉर्मूला क्लियर हो गया सबको डेल्टा एस का, ओके। आगे लिखना, Entropy is a state function and extensive in nature, ये भी समझ लीजिए कि Entropy S is a state function, Entropy S is a state function and extensive in nature.
तो स्टेट फंक्शन की प्रॉपर्टी कैसे यूज करोगे? अगर भाई साइक्लिक प्रोसेस हुआ तो क्या होगा, हम्म, तो ऐसे कर देना, ऐसे इंटीग्रेशन बनाना और ऐसे डेल्टा एस लिख लेना, साइक्लिक इंटीग्रेशन हो गया, D Q reversible upon T क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक्सटेंसिव है तो क्या होगा, एक्सटेंसिव जो होते हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी जो है ना, जो फंक्शन होते हैं जिनमें जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को फॉलो करते हैं वो एडिटिव होते हैं, जोड़े जा सकते हैं, है ना, वो एडिटिव होते हैं। तो अगर मान लो किसी कोई प्रोसेस दो स्टेप में हो रहा है तो डेल्टा एस जो टोटल होगा ना वो ऐसे लिखा जा सकता है, delta S one plus delta S two plus delta S three, इनको जोड़ा जा सकता है, ठीक है। जितने भी एक्सटेंसिव फंक्शन होते हैं they are additive in nature. तो आप एक प्रोसेस की जो ये है डेल्टा एस टोटल है वो उसे अगर आपने टुकड़ों में ब्रेक कर रखा है तो उन सबको जोड़ के ला सकते हो, ठीक है, इस तरीके से रहता है। क्लियर हो गया, इस तरीके से हम लोग काम करते हैं। नोट करो एक minute. So now I talk about entropy change in reversible non cyclic process. मैंने नॉन साइक्लिक टर्म क्यों लिखा? क्योंकि साइक्लिक में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसलिए मैंने नॉन साइक्लिक लिख दिया है, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे एक टर्म यूज करते हैं delta S of universe. Hmm, delta S of universe हो जाएगा delta S of system plus delta S of surrounding. कर सकते हैं ऐसा, क्यों? क्योंकि ये एक्सटेंसिव है तो जोड़ के निकाली जा सकती है delta S one plus delta S two से। अब डेल्टा एस ऑफ जो सिस्टम लिखा जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, you can write like this Q system upon T, yes और नो, लिख सकते हैं थोड़ी देर के लिए, ठीक है। Now what about delta S of surrounding? Delta S of surrounding जो होगा वो क्या होगा, वो होगा Q surrounding, Q surrounding by T, ठीक है। तो जरा कंटेनर के बाहर बैठ के देखो, जैसे एक कंटेनर बनाता हूं तो एक आदमी तो यहाँ बैठता है और एक इधर देखेगा, ठीक है। तो जब यहाँ से हीट जाएगी बाहर तो ये कहेगा अंदर से बाहर जा रही है, तो इसका तो अंदर वाले का तो कम होगा लेकिन बाहर वाले को मिल रहा होगा। और जब बाहर से अंदर आ रहा होगा तो सराउंडिंग से सिस्टम को आ रहा होगा तो सिस्टम का क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और सराउंडिंग का क्या हो जाएगा, निगेटिव। तो मैं कुछ इसको चेंज करके लिख रहा हूँ, आपको समझ में आए तो बताना, वरना दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगा इसको। इसको मैं लिख रहा हूँ Q system minus Q system upon T. लिख सकता हूँ क्या? लिख सकते हो। तो इक्वेशन नंबर टू कर दो। और रिवर्सिबल प्रोसेस में कोई समस्या नहीं, क्यों? इतना धीमे चलता है कि सब कुछ इक्वल बना ही रहता है। सिस्टम और सराउंडिंग की चीज़ें कैसी बनी रहती है, हमेशा इक्विलिब्रियम में है, तो सब चीज़ें कैसा बना रहता है, इक्वली बना रहता है। तो आपको टेम्परेचर का भी कोई टेंशन नहीं है, है ना। तो जब आप इन दोनों को आप फर्स्ट प्लस सेकंड करोगे तो क्या मिलेगा? फर्स्ट प्लस सेकंड क्या, क्या हो जाएगा बताओ? हाँ जी हाँ, तो डेल्टा एस ऑफ जब यूनिवर्स लाओगे तो आएगा Q system upon T minus Q system upon T. Note करना शुरू करो। डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या आएगा बोलो? जीरो आएगा। इसका मतलब क्या हुआ? एस ऑफ यूनिवर्स क्या हो जाएगा बोलो? बोलो, वो कांस्टेंट हो जाएगा। अब समझो इस बात को, दो मिनट यहाँ देखो सब लोग। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर प्रोसेस रिवर्सिबल हुए, आपको याद है रिवर्सिबल प्रोसेस बहुत ही धीमे होते थे, एकदम धीमे धीमे पिस्टन ऊपर जाएगा, फिर क्या होगा, नीचे आएगा, ठीक है। तो इनफाइनाइट टाइम में एक्सपेंशन और इनफाइनाइट टाइम में क्या होगा, कंप्रेशन होगा। तो ऐसे केस में क्या होगा कि सिस्टम और सराउंडिंग कैसे रहते हैं, इक्विलिब्रियम में रहते हैं। तो जो सिस्टम को मिलता है सराउंडिंग उसको वापस, सिस्टम से सराउंडिंग को जो चीज़ मिलती है सराउंडिंग उसको वापस सिस्टम को उतना कर देती है, दोनों इक्विलिब्रियम में रहते हैं। तो कोई कुछ गेन इन नहीं करता है। इसलिए यूनिवर्स की एंट्रोपी में, यूनिवर्स के डिसऑर्डरनेस में कोई डिफरेंस नहीं आता है। इसलिए चेंज इन ऑर्डर डिसऑर्डरनेस कैसी आ रही है, जीरो आ रही है। एंट्रोपी का कैसा बना रहेगा, कांस्टेंट बना रहेगा। लेकिन आप ये जानते हो कि दुनिया में रिवर्सिबल प्रोसेस हो नहीं रहे हैं। अगर हम रिवर्सिबल प्रोसेस से पावर जनरेट करेंगे तो फिर हम कार, बाइक ये सब चला नहीं सकते, उससे बेटर है कि हम पैदल चलें, है कि नहीं, फिर साइकिल चलाएं, ठीक है। तो इनफाइनाइटली, इनफाइनाइट टाइम में आप प्रोसेस को नहीं करा रहे हो, बल्कि फाइनाइट टाइम में करा रहे हो, जल्दी करा रहे हो। तो उस जल्दी जो प्रोसेस आप जो करा रहे हो, फाइनाइट टाइम में करा रहे हो, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में करा रहे हो, ठीक है ना, आरपीएम बढ़ा रहे हो इंजन के, है ना, उससे पावर जनरेट कर रहे हो, फटाफट फटाफट पिस्टन चल रहा है और पावर जनरेट कर रहा है, तो वो जो प्रोसेस है उस वो प्रोसेस कैसा हो जाएगा, वो रिवर्सिबल नहीं रहेगा, कैसा रहेगा, इरिवर्सिबल रहेगा। अगर वास्तव में दुनिया में प्रोसेस कैसे हो, रिवर्सिबल हो, तो हमारे इस यूनिवर्स की इंट्रोपी बढ़ेगी नहीं, डिसऑर्डरनेस बढ़ेगा नहीं। ये जो आपको नेचुरल कैलेमिटीज़ वगैरह दिखाई दे रही हैं, है ना, जिस तरीके से वेदर शिफ्ट हो रहा है, है ना, और वेदर अपने आप को चेंज कर रहा है, वो रीज़न इंट्रोपी का ही है। डिसऑर्डरनेस लगातार बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो से अब इसको नोट करो, फिर मैं आपको और बताता हूँ इसके आगे चीज़ों को।
देखो अब आते हैं statement of second law of thermodynamics. Second law of का Thermodynamics का एक यूनिवर्सल स्टेटमेंट है। क्या स्टेटमेंट है कि entropy of universe keeps on increasing. Universe का जो Entropy, हमारे ब्रह्मांड का जो Entropy है, रैंडमनेस है, वो लगातार क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, है ना। दूसरा स्टेटमेंट ये कहते हैं कि all, all spontaneous process are irreversible in nature. आप एग्री करते हो? ऑल Spontaneous Process, ऐसे प्रोसेस जो अपने आप होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं। आपको लगता है ऐसा होना चाहिए? Spontaneous Process कैसे होंगे? कैसे होंगे बोलो? Spontaneous Process कैसे होंगे? अपने आप होंगे। तो जो चीज अपने आप होगी यार वो तो पक्के से फाइनाइट टाइम में खत्म होगी। उसका ड्राइविंग अपने आप ही चल रहा है ना, ड्राइव अपने आप ड्राइव हो रहा है। अब ये पेन छोड़ूँगा तो इनफाइनाइट टाइम तो नहीं लगेगा नीचे जाने में, है ना। आ रहा बात समझ में? किसी बॉडी, हॉट बॉडी है, उसको ठंडा होने में फाइनाइट टाइम लगेगा। तो और फाइनाइट टाइम में कौन से प्रोसेस कंप्लीट होते हैं? इरिवर्सिबल होते हैं। तो दुनिया में जितने भी Spontaneous Process हैं वो सारे कैसे हैं? इरिवर्सिबल हैं, रिवर्सिबल तो नहीं है। और अगर इरिवर्सिबल हैं तो डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स फिर जीरो नहीं होगा। इसीलिए इसने कहा कि भाई प्रोसेस कैसे हो रहे हैं, सारे प्रोसेस स्पॉन्टेनियस हो रहे हैं, और Spontaneous Process में Entropy क्या होती है, बढ़ती है। वो क्लॉसियस ने पहले बता दिया था कि सभी Spontaneous Process कहाँ से, लेस डिसऑर्डर से मोर डिसऑर्डर की तरफ जाते हैं, है ना। Spontaneous Process में Entropy बढ़ेगी तो फिर इरिवर्सिबल प्रोसेस में भी Entropy क्या होगी, बढ़ेगी। तो इन्होंने कहा कि for, for irreversible, for irreversible process delta S of universe जो होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, है ना। तो डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स का मतलब है क्या, एस की वैल्यू क्या हो रही है, एस की वैल्यू क्या हो रही है बोलो, बढ़ती जा रही है, है ना। तभी तो डेल्टा एस क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। भाई ये इसका क्या मतलब, Entropy of universe keeps on increasing, इससे, इससे क्या निकल के आएगा, इससे क्या निकल के आएगा, डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो दुनिया में जितने भी प्रोसेस अपने आप हो रहे हैं, इवन हम सांस भी अपने आप ही ले रहे हैं, इवन हम सांस भी, है ना, ब्रीदिंग भी हमारी कैसी हो रही है, अपने आप हो रही है। इससे भी क्या हो रहा है, Entropy बढ़ रहा है, भले ही कम बढ़ रहा हो, बढ़ तो रहा है।
अब जितने भी यहाँ पे आपने सिस्टम बना रखे हैं, जितने भी चीज़ें, जितने पावर जनरेशन है, जो कुछ भी आप कर रहे हैं, जो भी विद इन टाइम हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, पावर जनरेशन, जितने भी थर्मोडायनेमिक प्रोसेस में विद इन टाइम आप पावर जनरेशन कर रहे हैं, उन सभी प्रोसेस से क्या हो रहा है, Entropy बढ़ रही है। तो यूनिवर्स की Entropy लगातार बढ़ती जाएगी। यूनिवर्स उस Entropy को लगातार क्या करता जा रहा है, एब्जॉर्ब करता जा रहा है, एब्जॉर्ब करता जा रहा है, एब्जॉर्ब करता जा रहा है। जिस दिन वो इस एब्जॉर्प्शन को बंद कर देगा, क्या होगा उस दिन, है ना, Entropy बढ़ते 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 जिस दिन अपने मैक्सिमा पे होगी, है ना, समझना, जिस दिन अपने मैक्सिमा पे होगी उस दिन बढ़ना बंद, डेल्टा एस, डेल्टा एस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा उस स्टेज पे। किसका डेल्टा एस जीरो आएगा, यूनिवर्स का डेल्टा एस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो प्रोसेस कैसे हो जाएंगे उस दिन, सब कुछ रिवर्स हो जाएगा, पहले वापस जीरो, साइक्लिक प्रोसेस, वापस पहुंचोगे जहां से दुनिया चालू हुई थी, सब कुछ रिवर्स, मतलब सांस भी यूं गई यूं वापस आई, है ना, ठीक है, आएगा समझ में। तो एक डायरेक्शन में फिर नहीं हो पाएगा, है ना। तो ये हमारा यूनिवर्स है, जब तक ये इस Entropy को क्या करता रहेगा, एब्जॉर्ब करता रहेगा, तब तक यहाँ पे सारे प्रोसेस कैसे बनते रहेंगे, irreversible. Delta S of universe के दो मतलब हैं, ध्यान रखना, delta S of universe equal to zero के दो मतलब हैं, या तो प्रोसेस रिवर्सिबल है या Entropy अपने मैक्सिमा पे है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, delta S of universe equal to zero के दो मतलब हैं, या तो रिवर्सिबल प्रोसेस में आप काम कर रहे हो और रिवर्सिबल प्रोसेस है तो फिर आप कॉपी पे ही काम कर रहे हो, प्रैक्टिकली आप काम नहीं कर रहे हो, क्योंकि प्रैक्टिकली तो कोई भी रिवर्सिबल प्रोसेस, प्रोसेस बनना संभव नहीं है, ठीक है, आ रहा है बात समझ में। तो या तो आप पेपर पेन पे काम कर रहे हो, रिवर्सिबल प्रोसेस पे काम कर रहे हो, तो डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या होगा, जीरो होगा। या फिर क्या हो चुका है, आप इस जिस दुनिया में रह रहे हो वहां पे Entropy मैक्सिमा पे है, दो मतलब है, ठीक है। एक मैं आपको फ्री एनर्जी पढ़ाऊंगा, वो जी उस दिन मिनिमा पे होगी, जिस दिन, जिस दिन एस अपने मैक्सिमा पे होगा उस दिन फ्री एनर्जी अपने मिनिमा पे होगी, क्योंकि Spontaneous Process में डेल्टा जी कैसा आता है, नेगेटिव आता है। वो घटते घटते मिनिमा पे होगा, ये बढ़ते बढ़ते मैक्सिमा पे होगा, ये बढ़ना बंद वो घटना बंद, ठीक है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें कैसी हो जाएंगी, वो है ना, खत्म हो जाएंगे इस तरीके से। तो जी फंक्शन और एस फंक्शन उल्टा चलता है, है ना। Spontaneous Process में जी एस बढ़ता है, जी घटता है, ये बढ़ते बढ़ते ऊपर जाएगा, ये घटते घटते नीचे जा रहा है, है ना, इस तरीके से। वो भी मैं बहुत अच्छे से लूंगा आपके माइंड के उस तरीके से, ये तो मैं पूरा कर दूंगा अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हो गया, Entropy वाला पार्ट, है ना। तो सेकेंड लॉ ऑफ Thermodynamics ने हमें क्या बताया कि भाई यूनिवर्स की Entropy लगातार क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, इसीलिए और कोई भी जो Spontaneous Process होगा वो इरिवर्सिबल होगा। आपको स्पॉन्टेनियस लिखा मिल जाए या इरिवर्सिबल लिखा मिल जाए, दोनों के केस में डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या आएगा, ग्रेटर देन जीरो आएगा, ठीक है, आ रहा बात समझ में? ठीक, नेक्स्ट हेडिंग हम लोग लिखेंगे Calculation of Entropy, Calculation of Entropy, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यूज करेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics. वो क्या था, डी बराबर क्या था, डेल्टा ई बराबर क्या था, डेल्टा ई बराबर हाँ क्यू प्लस डब्ल्यू। इसको डिफरेंशियल चेंज में लिख लीजिए, डी बराबर D Q plus D W. अब चीज़ें कैसी हो जाएंगी, रिवर्सिबल हो जाएंगी, क्योंकि आप स्मॉल चेंज देख रहे हैं। तो now you can write here D Q reversible, है ना। यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, आर ई क्यू लिख सकते हो, रिवर्सिबल, है ना, क्योंकि आपने स्मॉल चेंज शुरू कर दिया है। इसकी जगह पे क्या लिख सकते हो आप, इसकी जगह पे लिख सकते हो आप N C V D T, और इसको क्या लिखो, डी क्यू रिवर्सिबल। अगर आपने N C V D T लिख दिया तो फिर आप आइडियल गैस पे आ गए, है ना, ठीक है। और ये उठा के यहाँ भेज दो, तो डी क्यू रिवर्सिबल क्या हो जाएगा, N C V D T plus P D V हो जाएगा। ये डी क्यू रिवर्सिबल हो गया, ठीक। और हमारा जो एंट्रोपी चेंज का फॉर्मूला क्या था, डेल्टा एस बराबर integral of D Q reversible upon T, या सुनो, ठीक है, यहाँ पुट कर दीजिए। तो जब आप पुट करो तो एक बार टी यहाँ आ जाएगा, एक बार टी यहाँ आ जाएगा, बोलो, एक बार टी डिवाइड यहाँ होगा, एक बार टी डिवाइड यहाँ होगा, तो दो बार आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा, डेल्टा एस बराबर integration of N C V D T upon T, ठीक है, plus P into D V upon T, ये दो इंटीग्रेशन हो जाएंगे यहाँ पे। सबको समझ में आ गया? हाँ, आ गया समझ में, ठीक है। सी और वी को क्या करो, अगर आपका सी भी कांस्टेंट है तो इंटीग्रेशन साइन से बाहर निकाल लेना, और कभी कांस्टेंट ना दे तो सी भी अंदर ही रखना, है ना। अभी तो आप मान के चलो कि कांस्टेंट देगा, डी क्यू अपॉन टी आ जाएगा यहाँ पे ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे पी की जगह क्या पुट कर सकते हो, N R T by V और D V upon T, because आपने P V equal to N R T use कर लिया है, तो भाई अब तो बिल्कुल गारंटी हो गई कि हम लोग किस पे काम कर रहे हैं। हाँ बोलो, आइडियल, आइडियल गैस पे काम कर रहे हैं। अभी मैं लगाओ इसको, बाद में लगा देंगे। उसके बाद क्या होगा, सुनो, ये वाला टी से टी खत्म हो रहा है, तो हमारा जो डेल्टा एस आएगा वो क्या आएगा, N C V D T by T plus N R common कर लेना, डी वी बाई वी आ जाएगा। ये टी वन से लेके टी टू तक इंटीग्रेट कर दो, ये वी वन से लेके वी टू तक इंटीग्रेट कर दो, ठीक है, आगे समझ में। अब क्या करो, ये हटा दूं क्या सेकंड वाला, ये वाला, हाँ नोट कर लिया सबने।
तो हमारा जो डेल्टा एस के लिए फाइनल जो फार्मूला बन के आएगा वो क्या बन जाएगा, देखो डेल्टा एस ऑफ सिस्टम के लिए हो रहा है सारा काम, है ना, हो जाएगा N C V L N T two by T one, सबको समझ में आ रहा है, D T upon T L N T आएगा, लिमिट रख दीजिएगा तो ये आ जाएगा, plus N R L N V two by V one आ जाएगा। ये आपका डेल्टा एस ऑफ सिस्टम आ गया, यस और नो। तो इस तरीके से सभी आपका जो जितने भी हैं वह प्रोसेस है, मैंने यहाँ पे कोई प्रोसेस नहीं लिया हुआ है, ध्यान देना ना, मैंने कोई आइसोथर्मल लिया ना एडियाबैटिक लिया ना मैंने कुछ कोई प्रोसेस नहीं लिया। आपको क्या करना है, मैंने सिंपली क्या लिया, N C V D T लिया हुआ है, है ना, और N C V D T और P V equal to N R T, ideal gas confirm कर लेना और लगा लेना। एक चीज़ और समझ लो, delta equal to N C V D T हम लोग फेज ट्रांसफॉर्मेशन में नहीं लगाते हैं, बताया हुआ, क्योंकि फेज ट्रांसफॉर्मेशन कब होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे होते हैं, तो ये फार्मूला फेज ट्रांसफॉर्मेशन पे वैलिड नहीं है। बाकी आप सब जगह लगाओ, जहां पर आप दो चीज़ें नहीं लगा सकते, एक जहां पर आप N C V D T use नहीं कर सकते और जहां पे आप P V equal to N R T नहीं यूज़ कर सकते, वो प्लेसेस को छोड़कर आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे कोई प्रोसेस का नाम नहीं दिया आपको। कोई ऐसा जगह मिला जहाँ N C V D T define नहीं है, वहाँ मत लगाओ। ऐसा जगह मिला जहाँ P V equal to N R T applicable नहीं है, वहाँ नहीं लगा सकते, ठीक है। तो दो जगह, क्योंकि डेरिवेशन करते समय, इस फार्मूले के डेरिवेशन करते समय इन दोनों चीज़ों का यूज़ किया गया है, तो जहाँ पर ये नहीं लगेंगे वहाँ पर ये फार्मूला एप्लीकेबल नहीं है। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर numerical आ जाए तो आप बहुत, ये मान लो कि आप बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए अगर आपको Entropy का numerical आ जाए, क्योंकि Entropy के numerical में तो यही लगता है। Entropy में खतरा कहाँ पे है, जब Entropy का थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है तब ज़्यादा खतरा है, क्योंकि उसकी समझ चाहिए होती है। अब समझ में जैसे अभी जब मैंने क्वेश्चन अभी दिया था ट्वेंटी फाइव से वाला, तो उसमें गड़बड़ हो रहा था, numerical नहीं था वो तो समझ वाला क्वेश्चन था। तो जब वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग वाला क्वेश्चन है वहाँ पे गड़बड़ होगी। Numerical आ जाए तो, तो आप बहुत लकी हो, numerical आए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, वो कैलकुलेट कर लेंगे, है ना, एक एक करके हम लोग इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हेडिंग आप लोग लिखोगे entropy calculation, entropy calculation in reversible process. अभी मैं जितने भी प्रोसेस लूंगा सारे कैसे होंगे बोलो, सारे रिवर्सिबल होंगे। अब मैं पहला प्रोसेस ले रहा हूं, कौन सा, रिवर्सिबल आइसोथर्मल thermal process, ये मैं पहला प्रोसेस ले रहा हूं। तो इस रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस में, क्योंकि प्रोसेस कैसा है, आइसोथर्मल है, तो टेम्परेचर ऑफ द गैस क्या रहेगा बोलो, कांस्टेंट रहेगा, रहेगा। तो डेल्टा टी क्या रहेगा, जीरो। हम्म, ये फॉर्मूला लगा लें, नहीं लगाएं बताओ। हाँ, अगर आपसे कोई डेल्टा एस ऑफ सिस्टम पूछता है तो क्या करोगे, यही फॉर्मूला उठा के लगा लेना, लगा दो। क्या आएगा, delta S of system equal to N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one. यहाँ कुछ जीरो हो रहा है, बता सकते हो कौन सा टर्म जीरो हो रहा है?
N C V L N T T.
T two by T one T two बराबर होंगे क्योंकि टी गैस का कांस्टेंट है, तो ये वाला टर्म तो कर दो जीरो। तो डेल्टा एस ऑफ सिस्टम का फार्मूला क्या आ गया, यही आ गया। तो भले ही मैं अलग-अलग आपको सिखा रहा हूँ, लेकिन फाइनली आपको एग्जाम में एक फार्मूला लेकर ही जाना है। कौन सा, यही वाला, N C V L N T two by T one अपो plus N R L N V two by V one. तो ये तो सिस्टम का आ गया। What about delta S of surrounding, क्या करोगे, नेगेटिव आएगा। क्यों आएगा, रिवर्सल प्रोसेस है, एक दूसरे का इक्वल अप, क्योंकि डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या करना है, जीरो करना होगा, है ना। तो डेल्टा एस ऑफ सराउंडिंग की बात करें, डेल्टा एस ऑफ सराउंडिंग की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा, minus delta S of system हो जाएगा, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus N R L N V two by V one. आजकल एडवांस वाले जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, उसमें सराउंडिंग का भी पूछ रहे हैं, एक दो साल से पूछे हैं IIT-Adv में, सराउंडिंग अराउंडिंग पे ही फोकस कर रहे हैं, तो उस, उसका भी अपने को मालूम होना चाहिए। ये तो हो गया ये वाला प्रोसेस, ठीक है। Now I discuss about the second process, और वो प्रोसेस कौन सा है, reversible adiabatic process. Reversible adiabatic process. Adiabatic process की क्या पहचान है, सबसे पहले क्या देखोगे, क्यू जीरो। क्यू जीरो होने से क्या जीरो हो जाएगा, क्यू जीरो होने से क्या जीरो हो जाएगा, डेल्टा एस ऑफ सिस्टम या delta S of surrounding. Q zero होने से क्या जीरो, सराउंडिंग जीरो करना चाहिए या सिस्टम, बोलो भाई। जैसे ये, ये मान लो कंटेनर है, ठीक है, ये इंसुलेट, ये एडियाबैटिक कंडीशन पिस्टन लगा रखा है आपने। अब यहाँ पे आपने किस, आप अंदर बैठे हुए हो, एक यहाँ बैठा हुआ आपका दोस्त सराउंडिंग में, ठीक है। तो ये जो यहाँ बैठा हुआ है ना, इसको तो बिल्कुल पूरी गारंटी है कि भाई ये तो गारंटी है ना इसके लिए, सराउंडिंग वाले की पूरी गारंटी है कि उसको हीट ना उसको मिलेगी ना उसकी जाएगी, है ना। तो अगर आप डेल्टा एस ऑफ सराउंडिंग लिखो, डेल्टा एस ऑफ सराउंडिंग लिखोगे तो क्या लिखोगे, क्यू सराउंडिंग अपॉन टी लिखोगे, ये लिखोगे। और क्यू सराउंडिंग कितना आएगा, जीरो आएगा? बोलो हाँ, तभी बोलो, समझ में आ रहा हो, पक्का कॉन्फिडेंट हो। सराउंडिंग में बैठा हुआ जो आपका दोस्त है उसको पक्का चलेगा कि भाई हमारा यहाँ से ना कुछ आ रहा है तुम्हारे कंटेनर से, ना तुम्हारे कंटेनर को कुछ जा रहा है। तो ये हो जाएगा जीरो। ये क्यू सराउंडिंग क्या होगा, जीरो, ये पक्के से जीरो हो गया। समझना बात को, ठीक है, आ रहा बात समझ में, ठीक है। तो ये थोड़ा हटा लूँ ये वाला पार्ट ऊपर का, हाँ। तो इसमें क्या होगा, प्रोसेस कैसा है और रिवर्सिबल भी है। तो अगर भाई रिवर्सिबल है तो डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या होगा, जीरो। किसके लिए, फॉर रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए, एग्री करते हो। और डेल्टा एस ऑफ यूनिवर्स क्या होता है, delta S of system plus delta S of surrounding, ठीक। और इसको आप पहले क्लेम कर चुके हो, कितना आएगा, जीरो। तो इसलिए डेल्टा एस ऑफ सिस्टम भी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक। तो delta S of system zero आएगा तो एस ऑफ सिस्टम क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा। तो एडियाबैटिक प्रोसेस जो होता है वो एक कांस्टेंट Entropy का प्रोसेस होता है, इसीलिए हम लोग पता है इसको नाम क्या दिए हैं, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। आइसेंट्रोपिक प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस जहां क्या चीज कांस्टेंट है, जैसे आप बोलते हैं ना आइसोथर्मल, क्या constant, temperature, isobaric pressure, isochoric, तो आइसेंट्रोपिक Entropy.
है ना। तो इसमें Entropy कांस्टेंट रहती है। ये नोट किया है क्या? सबका नोट हो गया ये वाला, है ना। तो एक चीज और देख लो यहाँ पे, तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे डेल्टा एस ऑफ सिस्टम भी जीरो और डेल्टा एस ऑफ सराउंडिंग भी जीरो आएगा। आ रहा बात समझ में? ठीक है, दोनों जीरो आएंगे। अगर कोई कहे कि सर इस फॉर्मूले का क्या, तो भाई अगर आपको ऐसा लग रहा है मेरी बात पे भरोसा नहीं है तो फिर क्या करो, आप इस फॉर्मूले को लगा लेना, N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one. सुनो यहाँ पे एक मिनट, अगर आपने आपका we to बड़ा होगा we one से, मतलब कौन सा प्रोसेस होगा, ये एक्सपेंशन हो जाएगा भाई, होगा एक्सपेंशन। तो फिर टेम्परेचर के बारे में क्या ख्याल है? एडियाबैटिक एक्सपेंशन में टेम्परेचर डिक्रीज होता है, तो टी टू क्या होगा, कम होगा टी वन से, तो ये वाला टर्म टी टू कम होगा, ये अपने आप निगेटिव हो जाएगा, ये अपने आप, क्योंकि we to बड़ा होगा we one से, तो ये वाला टर्म आएगा पॉजिटिव और ये वाला टर्म हो जाएगा निगेटिव, क्योंकि टी टू छोटा होगा, लेस देन वन आ जाएगा। ये दोनों अपने आप ही कैंसिल कर लेंगे, आप रख के देख लेना, गारंटी है कैंसिल होकर जीरो आएगा। अगर आप इस फार्मूले को भी लगाओगे तो भी फाइनली इसी रिजल्ट पे पहुंचोगे जो मैंने आपको बताया हुआ है, इस फार्मूले से भी। आ रहा समझ में? पक्का नोट करो। नेक्स्ट प्रोसेस लिखो, आइसोकोरिक प्रोसेस। तो आइसोकोरिक प्रोसेस में क्या चीज़ कांस्टेंट है? Volume of the gas constant हो जाएगा। फिर से क्या करना, फॉर्मूला लगा देना, डेल्टा एस ऑफ सिस्टम क्या हो जाएगा, N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one हो जाएगा। ये सुनो, यहाँ पे कुछ जीरो जीरो हो रहा है क्या? We two by V one वाला टर्म जीरो हो जाएगा क्योंकि दोनों बराबर आएंगे, क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो ये वाला टर्म जीरो कर देना। तो डेल्टा एस ऑफ सिस्टम क्या बचा? तो एक बार आपको समझ बढ़ गई, मतलब अग-, आप अगर Entropy को समझते हैं तो Entropy को कैलकुलेट करना कोई डिफिकल्ट काम नहीं है। मैंने बोला आप बहुत लकी हो गए अगर आपको Entropy कैलकुलेट करने के लिए आ जाए, तो कैलकुलेशन उसकी समझ से क्या है, ज़्यादा आसान है, है ना। जो कैलकुलेशन है वो उसकी समझ से ज़्यादा आसान रहती है, ठीक है, इस तरीके से। ना हमारा एक प्रोसेस और बचा, ये हटा दूं क्या एडियाबैटिक वाला, लास्ट बचा है हमारा आइसोबारिक प्रोसेस। आइसोबारिक प्रोसेस है ना। तो आइसोबारिक प्रोसेस, तो यहाँ पे क्या कांस्टेंट होगा, पी गैस कांस्टेंट होगा। आइसोबारिक प्रोसेस कैसे चलेगा भाई, क्या करोगे आइसोबारिक प्रोसेस में, क्या करोगे? हाँ, एक ऐसे ऐसे अरेंजमेंट बनाओगे ना, है ना, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट बनाओगे ऐसे करके, यहाँ गैस रखोगे, फिर क्या करोगे, फिर क्या करोगे, टेम्परेचर ही बढ़ाओगे तभी तो वॉल्यूम बढ़ सकता है, टेम्परेचर घटाओगे तो वॉल्यूम घटेगा। या सुनो भाई, इस आइसोबारिक कंडीशन में क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, क्योंकि पी जब कांस्टेंट है तो टी प्रोपोर्शनल टू वी आ जाता है या वी प्रोपोर्शनल टी आ जाता है। तो टी घटाओगे तो क्या होगा, वी घटेगा। मतलब मैं इस डिस्कशन से आपको एक बात समझाना चाहता हूँ कि आइसोबारिक प्रोसेस में अपने आप ही आपको T one T two V one V two बराबर नहीं मिलेंगे, और आइसोबारिक प्रोसेस में पक्के से T one T two V one V two का डेटा आएगा, क्योंकि प्रोसेस तो बनाएगा ना यार, प्रोसेस कैसे बनाएगा, एक्सपेंशन से या कंप्रेशन से बनाएगा, तो वॉल्यूम कैसे बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाओगे, है ना, और वॉल्यूम कैसे घटेगा, टेम्परेचर घटाओगे। तो यहाँ पे ये दोनों टर्म कैंसिल नहीं होने वाले, इनका दोनों की वैल्यू आएगी और दोनों की एक जैसी वैल्यू आएगी, पॉजिटिव भी आएगी या नेगेटिव भी आएगी। डेल्टा एस ऑफ सिस्टम क्या होगा, N C V L N T two by T one, ठीक है, plus N R L N V two by V one, ऐसे आएगा। और पता है इतना अच्छी बात है इसमें कि जब टेम्परेचर बढ़ रहा है तो टी टू बड़ा होगा टी वन से, तो अपने आप वी टू बड़ा होगा वी वन से, तो दोनों ही पॉजिटिव होंगे, तो नेट वैल्यू आ जाएगी। और जब दो, जब टेम्परेचर कम करोगे तो ये भी नेगेटिव होगा, ये भी नेगेटिव, तो कोई किसी को कैंसिल नहीं कर पाएगा, जुड़ेंगे ही दोनों बार टर्म। एक्सपेंशन में भी एडअप हो जाएंगे और कंप्रेशन में भी एडअप हो जाएंगे। जब वॉल्यूम बढ़ेगा तब भी जुड़ेंगे, जब वॉल्यूम घटेगा तब भी जुड़ेंगे, दोनों में एडअप होंगे। तो दोनों टर्म तो इसी फॉर्मूले से बन जाएगा काम, एक ही फॉर्मूला याद कर लो। हाँ, अगर कोई कहता है कि सर मैं ये वाला फॉर्मूला लगा लूँ तो क्या क्या चलेगा, चल जाएगा, N C P L N T two by T one चल सकता है फॉर्मूला डायरेक्ट। आप we to को चेंज कर लेना, N R T by P two करके चेंज कर लेना, वी टू की जगह N R T by P two रख लेना, है ना, और वी वन की जगह N R T N R T one by P रख देना, पी पी कैंसिल हो जाएगा, है ना, फिर रख देना, फिर इसको ये ये कॉमन आ जाएगा L N T two by T one, तो ये सी वी प्लस आर बन जाएगा, तो ये सी पी बन जाएगा अपने आप ही, है ना, ये अपने आप ही सी पी बन जाता है, ठीक है। तो ये अगर सी पी आ जाए तो डायरेक्ट ये एक ही से करना चाहते हो, सी पी पता है, एक ही से करना चाहो इससे कर लो। वॉल्यूम का अगर आपको वॉल्यूम का डेटा नहीं है, सिर्फ टेम्परेचर का डेटा है, तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा लेना। अगर आप वॉल्यूम और टेम्परेचर दोनों का डेटा है तो आप ये वाला फॉर्मूला लगा लेना।
ठीक है, तो यहाँ तक Entropy कैलकुलेशन हो गया। अब Entropy कैलकुलेशन हमारा केवल बचा हुआ है फेज ट्रांसफॉर्मेशन में और इरिवर्सिबल प्रोसेस में। सो Entropy कैलकुलेशन हो जाएगा, नेक्स्ट क्लास में ही करेंगे इसको। यहाँ तक Entropy कैलकुलेशन का मैं ख़त्म करता हूँ।